हेलो नमस्कार दोस्तों, डे अगले दिन में आपका स्वागत है। मैं डे कौन सा है मैं खुद भूल गया हूँ, लेकिन जो भी दिन है उसमें आपका स्वागत है। ठीक है, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं no articles और zero आर्टिकल जिसे कहते हैं। कहाँ पर हमें आर्टिकल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। देखिए, हम लोग आर्टिकल का गलत जगह प्रयोग कर लेते हैं और इससे सावधानी नहीं बरतते तो हम कई सारी मिस्टेक्स को कर देते हैं। तो कहा जा रहा है कि आर्टिकल का प्रयोग छात्रों को बहुत ही सावधानी से करना चाहिए, क्योंकि इसका गलत प्रयोग आपको विडंबना में डाल सकता है। चलिए समझते हैं कि कहाँ पर आर्टिकल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। लेकिन इससे पहले अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ये मुहिम हम हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए ही शुरू किए हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो नियम है उसको देखते हैं, पहले पढ़ते हैं उसके बाद आपको समझाएंगे। कहा जा रहा है school, college, university, bed, church, court, hospital, prison, market से पूर्व आर्टिकल दा का प्रयोग उस स्थिति में नहीं किया जाता जब वहां जाने का उद्देश्य वही हो जिस हेतु इनका निर्माण किया गया हो। सिंपल सा अर्थ ये कह रहा है कि देखिए, आप स्कूल की बात कीजिए, चाहे कॉलेज की बात कीजिए, चाहे यूनिवर्सिटी की बात कीजिए या बेड की बात कीजिए, अगर इसका वही उद्देश्य हो तो या जिस चीज़ के लिए बना हो, अगर वही काम उसमें हो तो उसमें आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, मान लीजिए एक उदाहरण आपको देते हैं कि बेड का काम क्या है, इस पे हम लोग आराम से विश्राम करते सोते हैं और वहां पर जाकर आप कूदने लगे, ठीक है, उस पर वो चढ़ के उसको तोड़ने की प्रयास करें, तब बेड का तो बेड उसके लिए नहीं बना है, तोड़ने के लिए नहीं, बेड किसके लिए बना है, आराम करने के लिए, तब उस स्थिति में द का प्रयोग होगा। ठीक है, अगर उसका वही पर्पस हुआ द का प्रयोग नहीं होगा। जैसे एक और एग्जाम्पल समझते हैं, ठीक है, <clears throat> देखिए नीचे से समझते हैं। We went to bed at ten P M yesterday, इस पर एनडीए ने क्वेश्चन पूछा है 2011 या 12 में, मुझे याद है जहां तक। ठीक है, एनडीए ने इस पे क्वेश्चन पूछा है, सीडीएस में भी कई बार क्वेश्चन आया है। We went to bed at ten P M yesterday, देखिए यहाँ पर बेड पे सोने का अर्थ है, ठीक है, बेड पे सोने का अर्थ है। कितना बजे गए, दस बजे सोने के लिए गए। तो यहाँ पर बेड के साथ आर्टिकल दा का प्रयोग नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ बेड का जो पर्पस है वो सोने का पर्पस है। हम क्यों जा रहे हैं, तो स्लीप करने के उद्देश्य से जा रहे हैं। ठीक है, एक एग्जाम्पल और देखिए, he went to market to purchase a TV. यहाँ पर टीवी हम लोग जो है मार्केट क्यों जा रहे हैं, तो टीवी को परचेस करने के लिए। तो मार्केट हम लोग क्यों जाते हैं, किसी चीज़ को खरीदने के लिए, तो मार्केट का वही उद्देश्य है। मार्केट किसके लिए बना है, तो मार्केट बना है किसी चीज़ को खरीदने के लिए, ठीक है, या बेचने के लिए। जैसे ये देखिए, he went to church on Sunday, ठीक है, तो यहाँ पर चर्च किसके लिए बना है, तो प्रेयर करने के लिए, मेकिंग प्रेयर के लिए। तो यहाँ चर्च का निर्माण क्यों किया गया, तो प्रार्थना करने के लिए। यहाँ भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा। जैसे स्कूल का ही मान लीजिए, कॉलेज, हम दस ए एम में कॉलेज जाते हैं तो पर्पस ऑफ स्टडी तो वही है, इसलिए कॉलेज के साथ क्या लगेगा, हम लोग आर्टिकल का प्रयोग नहीं करेंगे। ठीक है, ओके। लेकिन अगर उद्देश्य बदल जाए, उद्देश्य वही ना रहे, जिस चीज़ के लिए निर्माण किया गया उस चीज़ के लिए ना किया जाए, तब हम लोग आर्टिकल प्रयोग करेंगे। जैसे जैसे I found her the near the church, ठीक है, मैंने यहाँ पर उसको मैंने देखा चर्च के आसपास, अब वो प्रार्थना नहीं कर रहा था, कुछ और कर रहा होगा, ठीक है। We went to the prison to meet the superintendent. अच्छा, प्रिजन क्यों गया? तो प्रिजन में इस, इसलिए गया, कहीं पर वो कैदी के रूप में नहीं गया, जबकि वो सुपरिटेंडेंट जो थे उनसे मिलने के लिए गया, ठीक है। जैसे I will meet you near the court, यहाँ पर कोर्ट पे मिलने की बात की जा रही है, इसके लिए इसके द का प्रयोग हुआ, क्योंकि कोर्ट का मेन उद्देश्य क्या है, वहाँ पर वकालत करना, फैसला सुनाना, जज फैसला सुनाएँगे, लेकिन यहाँ पर तो ऐसा कुछ बात नहीं है। He went to the college to meet the class teacher, ठीक है, वो कॉलेज क्यों गया, पढ़ने नहीं गया, बस नॉर्मली फॉर्मली वो कॉलेज टीचर से मिलने के लिए गया, ठीक है। इस स्थिति में हम लोग आर्टिकल का प्रयोग करेंगे, क्योंकि उद्देश्य से हम लोग भटक गए। जैसे मान लीजिए आप जाए प्रिंसिपल को किडनैप करने के लिए, तो आप स्कूल में पढ़ने नहीं जा रहे, प्रिंसिपल को किडनैप करने जा रहे हैं, तो उस स्थिति में क्या लग जाएगा, द का प्रयोग होगा, मतलब कॉलेज या स्कूल के पहले, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे हम चर्चा करते हैं। देखिए, अपॉइंट हो, मैड हो, नॉमिनेट हो, इलेक्ट हो या डिक्लेयर हो के बाद यदि कोई नाउन आता है तो उसके पूर्व आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि दोस्तों ये तुरंत जो होता है अपने बाद ये ट्रांजिटिव वर्ब का काम कर लेता है, ठीक है, और इसके तुरंत बाद अगर ऑब्जेक्ट आ जाता है तो इसको आर्टिकल से कोई मतलब नहीं है। कुछ शब्द ये ध्यान रखिएगा, इस पर कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, एसएससी ने पूछा है, ठीक है। शब्द एक अपॉइंट, अपॉइंटमेंट आपको पता ही है, मैड मैक से बना है, मैड नॉमिनेट माने किसी का नाम उच्चारण करना, नॉमिनेशन करना, ठीक है, इलेक्ट माने चुनना और डिक्लेयर माने घोषित करना, ठीक है। अगर इन सबों के बाद डेफिनेटली अगर कोई नाउन आ गया, ठीक है, उसके पहले हम लोग कोई भी आर्टिकल नहीं लेंगे, चाहे स्थिति कैसा भी हो, articles कोई भी नहीं लेंगे, ना ए ना एन या ना दा, ठीक है। जैसे he was elected an MLA लिखना गलत है, he was elected MLA, बच्चे ध्यान नहीं देते हैं, वो गलती कर देते हैं। He was nominated secretary, he was nominated secretary ये सही है, a secretary an secretary the secretary लिखना गलत है, आर्टिकल लगाना ही नहीं है। He was declare captain of our team, he was declare a captain of our team बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है, इसलिए ध्यान में रखिएगा। We made him monitor, यहाँ पर मैट क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर ये काम कर रहा है, ठीक है, इस चीज़ का, तो इस हिसाब से यहाँ पर हम लोग जो भी नाउन आ रहे हैं उसके प्रयोग हम लोग उसके पहले आर्टिकल नहीं लगाएँगे, ठीक है, ओके। तीसरा बात, जो आपका खाना का जो नाम है, एक मिनट दोस्तों, खाना का जो नाम है, खाना का नाम जैसे लंच, डिनर, सपर, ब्रेकफास्ट के पहले आर्टिकल का प्रयोग सामान्य स्थिति में नहीं होता है। जैसे इसको हम नॉर्मल यूज करते हैं, lunch, dinner, supper, breakfast, lunch हुआ, डिनर हुआ, ये अच्छा एक बात बता सकते हैं, ये मैं नहीं बताऊंगा इसके हिंदी, लंच हम लोग कब करते हैं, डिनर क्या करते हैं, सपर कब करते हैं, ठीक है, और ब्रेकफास्ट कब करते हैं, ठीक है।
आप हमें कमेंट करके बताइए तो। इसके अगर ये सामान्य रूप से यूज किया गया है तो आर्टिकल नहीं लगेगा, ठीक है। जैसे I had lunch at one P M, तो यहाँ पर लंच में हम लोगों ने ए और एन का प्रयोग नहीं किया। वो डिनर पे इन्वाइट किया, फॉर्मल अगर है, ठीक है, सामान्य स्थिति में है तो कोई आर्टिकल नहीं लगेगा। लेकिन, लेकिन ये लंच एक प्रकार का खाने का काम कर रहा है, अगर खाना कुछ है, ठीक है, उसके पहले अगर हम <clears throat> उसको मतलब एडजेक्टिव लगा देते हैं तो उसके पहले आर्टिकल का प्रयोग होगा, ठीक है। जैसे देखिए डिनर, डिनर है और डिनर के पहले हमने क्या लगा दिया, नाइस। नाइस एक क्या एडजेक्टिव है, इसके पहले हम लोग आर्टिकल लगा लेंगे, he arrange a nice dinner, ठीक है। अच्छा, the dinner hosted by the queen was super भी, यहाँ पर डिनर को कुछ खास बना दिया गया है, डिफिनेट कर दिया गया, और यहाँ पर इसको भाई साहब इसके पहले नाउन यूज कर जो है इसको मतलब क्या बना दिया गया, इसको ट्रीट कर लिया गया, ठीक है, एक खास बना दिया गया, इसलिए हम लोग यहाँ द डिनर लगा दिया, ठीक है। समझ में आया बात। चलिए, बीमारियों के नाम के पूर्व आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। जो भी बीमारी है, जो डिजीज है, उसके पहले आर्टिकल का प्रयोग सामान्य रूप से नहीं होता है, लेकिन जब ये कुछ खास हो जाए या कुछ प्लुरल आ जाए तो द का प्रयोग होता है। जैसे she is suffering from fever, he he died of cholera, ठीक है, ओके। देखिए डैड ऑफ, दो चीज याद रखिएगा, दो शब्द मैं आपको बता रहा हूँ। एक है died, died of, died of का मने हुआ कि मतलब बीमारी से मर जाना, बीमारी से मर जाना, और डाइड फ्रॉम किसी कारण से मरना, ठीक है। ये दोनों में अंतर याद रखिएगा, कई बार प्रीपोजिशन में ये पूछा जाता है, ठीक है। लेकिन यदि डिजीज के नाम प्लुरल में हो, जैसे मम्स हो गया, गलसुआ, मीजल्स हो गया, तो इसके पहले द का प्रयोग होगा। जैसे the measles is a contagious disease, मतलब बहुत ही फैलने वाला या मतलब बहुत ही क्या है, खतरनाक डिजीज है, ठीक है, याद रहेगा। एकदम एक एक चीज मैं बारीकी से आपको बता रहा हूँ, ये चीजें आपको ध्यान में रखना है, थोड़ा भी नहीं भूलना है, ठीक है। भाषा के नाम, रंग के नाम के पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है, कोई भी भाषा है या कोई भी रंग है, ठीक है, ओके, उसके पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। जैसे I can speak Hindi but I can can't speak English, ठीक है, because you are fumbling, you you are not fluent, so that you can not speak English, this that's your problem, ठीक है। और मतलब मैं भावनाओं में भाग गया था, ठीक है। I can speak Hindi, मैं हिंदी बोल सकता हूँ, देखिए यहाँ पर है भाषा का नाम है हिंदी, ओके, लेकिन अंग्रेजी नहीं बोल सकता, अंग्रेजी भी एक भाषा है, ठीक है। He likes blue and white colour, blue और व्हाइट यहाँ पर दोनों क्या है आपके रंग है, ठीक है। लेकिन अगर हम इसी कलर को ना एडजेक्टिव ट्रीट कर लेते हैं, क्या ट्रीट कर लेते हैं मित्रों, अगर कलर को एडजेक्टिव ट्रीट कर लेते हैं आ, और उसके पहले हम क्या करते हैं, सॉरी, अगर ये, लेकिन यदि कलर का नाम एडजेक्टिव की तरह किसी काउंटेबल नाउन के साथ हो तो आर्टिकल का प्रयोग करेंगे, ठीक है। माने अगर कलर है, अगर उसके जस्ट बाद कोई काउंटेबल नाउन हम यूज करते हैं तो उसके पहले आर्टिकल हम लोग लगाएंगे, क्योंकि देखिए सी है जब ब्लू साड़ी, यहाँ साड़ी क्या काउंटेबल नाउन है, और यहाँ पर इसके पहले हमने ब्लू के पहले ए लगा दिया, क्योंकि इससे हमने क्या किया, पता किया कि साड़ी कैसा है, ब्लू है। जैसे I have a red pen, red यहाँ पर एडजेक्टिव है, ए क्या है आर्टिकल है, और पेन आपका नाउन है, काउंटेबल नाउन, ठीक है। याद रहेगा ये चीज़ें, बिल्कुल भूलेंगे नहीं आप लोग, ठीक है। अगर भूलेंगे नहीं तो चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
देखिए कुछ टाइटल्स है, जैसे एम्पेरर है, अशोका है, प्रेसिडेंट कलाम है, क्वीन विक्टोरिया है, कैप्टन कुक है, ठीक है। इसके साथ आर्टिकल द का प्रयोग नहीं होता है, जैसे द एम्पेरर अशोका लिखना गलत होगा, ठीक है। लेकिन द का प्रयोग title the Duke of York के साथ होता है, ठीक है। ये एक एक्सेप्शन है, ध्यान रखिएगा, द डक ऑफ यॉर्क के साथ हम लोग द लगा लेते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं, अगर दो अलग अलग एडजेक्टिव एक ही काउंटेबल नाउन के लिए प्रयुक्त हो तो आर्टिकल जो है पहले वाले एडजेक्टिव के साथ ही होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए दो दो अलग अलग एडजेक्टिव है और आपके जो है एक ही काउंटेबल नाउन के लिए यूज किया गया, तो उसके जो आर्टिकल है, आर्टिकल का प्रयोग जो है पहले वाले एडजेक्टिव के साथ ही होगा। जैसे समझिए, ठीक है, देखिए यहाँ पर देखिए कि जो ये बुक है, ठीक है, ये बुक है, ठीक है, ये बुक कैसा है, हिंदी और इंग्लिश वाला है, ठीक है, और एक लर्निंग बुक है, ठीक है। कह रहा अलग अलग एडजेक्टिव है, अलग अलग एडजेक्टिव, यदि दो अलग अलग एडजेक्टिव एक ही काउंटेबल नाउन के लिए प्रयुक्त हो, ठीक है, तो आर्टिकल का प्रयोग पहले वाले एडजेक्टिव के पहले होगा, ठीक है। समझ में आया कि नहीं, ठीक है। यहाँ पर गौर से देखिए, यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश क्या है, क्या एक लर्निंग बुक है, ठीक है। तो इसके लिए हमने एक इसके पहले लगा दिया, तो इसके पहले लगा दिया, जो पहले वाला एडजेक्टिव है उसके पहले, ठीक है, ओके। हिंदी और उसके बाद इंग्लिश दोनों ही एडजेक्टिव का काम कर रहा है, ठीक है, okay. This is an English and Hindi dictionary, यहाँ पर डिक्शनरी कैसा है, हिंदी और इंग्लिश का है, तो इसलिए हमने एन इसके पहले लगा दिया, ठीक है। समझ में आया बातें? ये चीज़ें आपको दिमाग में रखनी है, बिल्कुल भूलना नहीं है, ठीक है। सारा का सारा चीज़ आपके दिमाग में आनी चाहिए, ठीक है। समझ में आया कि नहीं, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए हम लोग इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर बताएंगे कि किस तरह से हम प्लुरल नाउन से पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं जब प्लुरल नाउन किसी वर्ग को व्यक्त करता है, ठीक है। Thank you very much. तब तक के लिए दोस्तों आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप इसमें कितना सीखे हैं और क्या और आपको सीखना है और कौन सा टॉपिक और कवर कराना चाहते हैं। Thank you very much.